हेलो एवरीवन, अब टाइटल तो आपने देख ही लिया है, तो डायरेक्ट makeup की तरफ चलते हैं। शुरुआत करेंगे स्किन प्रेप यानी कि त्वचा को तैयार करने से। इसमें पहला स्टेप है एक टोनर या फिर आप रोज वाटर का यूज कर सकते हैं आपकी स्किन के टॉप लेयर को पानी से वेट बनाने के लिए, ताकि जरा सी भी ड्राइनेस ना रहे। आपकी त्वचा बिल्कुल नम होनी चाहिए ताकि ये ज़्यादा स्मूथ नजर आए। और फिल्म इंडस्ट्रीज में किए जाने वाले फ्लॉलेस makeup के पीछे का ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर है कि वो लोग अपनी स्किन को बहुत अच्छे से प्रिपेयर करते हैं, अच्छे स्किन केयर प्रोडक्ट्स, मॉइस्चराइजर्स का यूज़ करते हैं ताकि उनका makeup का फिनिश स्मूथ आए। आप टोनर की जगह सिरम भी यूज़ कर सकते हैं जो आपकी स्किन प्रॉब्लम को टारगेट करता हो, जैसे कि पिंपल्स या फिर डार्कनिंग या फिर ऑयल प्रोडक्शन। मैं यहाँ पर टी ट्री वाला द मॉम्स को का टोनर यूज़ कर रहा हूँ और tea tree is proven to reduce oil production, तो ये एक सस्ता बेट है ऑयल रिड्यूस करने का। हम इस गीलेपन को चेहरे पर छोड़ेंगे नहीं, कुछ देर के लिए जब सूख जाएगा और त्वचा पर एक्स्ट्रा पानी नहीं रहेगा तब हम इसे मॉइस्चराइजर से कवर कर देंगे, जिससे सारी नमी सील हो जाए। जब स्किन मॉइस्ट रहती है तो ऑयल थोड़ा सा कम बनाती है, क्योंकि ऑयल बनाने का पर्पज़ है मॉइस्चर को बाहर जाने से रोकना। तो जब पहले से मॉइस्चर है तो उतना ऑयल नहीं बनाएंगे। मैं यहाँ पॉन्ड्स का ऑयल फ्री मॉइस्चराइजर यूज़ कर रहा हूँ। इसमें हाइलुरोनिक एसिड होता है, इसमें ज़रा सा भी ऑयल नहीं है, so it is great for oily skin. इसको अपने चेहरे पर मसाज कीजिए, गालों पर ऊपर की तरफ मसाज कीजिए, माथे में बाहर की तरफ मसाज कीजिए, नाक पर भी ऊपर की तरफ मसाज कीजिए और गर्दन में ऊपर नीचे के मोशन में मसाज कीजिए। रेगुलर मसाज करने से आपके चेहरे पर लिफ्ट आता है। अब बारी है कलर करेक्टर की। क्योंकि मेरा स्किन कलर थोड़ा सा डार्क है इसलिए मेरा कलर करेक्टर ज़्यादा ऑरेंज है। अगर आपका स्किन टोन फेयर है तो आप कम ऑरेंज या फिर पीची या फिर हल्का सा पिंकिश कलर करेक्टर यूज़ कीजिए। और अपने दाढ़ी और मुछ वाले ग्रीन हिस्से को कवर करने के लिए मुझे थोड़ा ज़्यादा रेड पिगमेंट चाहिए, तो यहाँ पर मेरा कलर करेक्टर में और भी ज़्यादा ऑरेंजनेस। चेहरे के सभी डार्क या ग्रीन एरियाज को कवर करने के लिए कलर करेक्टर की बिल्कुल थिन लेयर अपनी फिंगर से लगाइए और उसके बाद एक ड्राई स्पंज से उसे सेट कर दीजिए। एक ड्राई स्पंज एक्सेस प्रोडक्ट को लिफ्ट कर लेगा और जितने कलर करेक्टर की ज़रूरत है उतना ही कलर करेक्टर रहेगा, क्योंकि अगर बहुत ज़्यादा मोटी परत स्किन के ऊपर कलर करेक्टर की रहेगी तो फिर वो बाकी makeup के साथ मिक्स होकर उसका कलर बिगाड़ेगी। और यहाँ पर हमें पतली से पतली लेयर्स रखनी है ताकि makeup कम से कम पता चले, किसी को पता नहीं चलना चाहिए कि हमने makeup किया है, फिर चाहे हमने भले ही पाँच घंटे बिताए हो शीशे के सामने। अब इसी ड्राई स्पंज की दूसरी साइड से अगर आपके चेहरे पर किसी हिस्से में हल्का सा ऑयल यहाँ तक आया है या फिर शाइन है तो उस जगह पर टैप कीजिए ताकि वो ऑयल या शाइन खत्म हो जाए। ये शाइन अभी हमारे किसी काम की नहीं है, बाद में हम इसको लाएंगे। आप चाहें तो एक्सेस प्रोडक्ट को टिश्यू से भी ब्लॉट कर सकते हैं। एक बार नेसेसरी अमाउंट त्वचा पर रख जाए उसके बाद फिर आप स्पंज से ब्लॉट कीजिए, टिश्यू से ब्लॉट कीजिए। जितना प्रोडक्ट जरूरी है उतना आपकी स्किन पर बचा रहेगा, वो कहीं नहीं जाने वाला। अब फाइनली इस कलर करेक्टर को अपनी जगह पर सील करने के लिए हम एक बनाना पाउडर का यूज़ करेंगे। ब्रश में बिल्कुल ज़रा सा पाउडर लेना है, इतना कि चेहरे पर उसका कलर ना आए, बस वो ब्रश में थोड़ा सा ड्राइंग इफेक्ट आ जाए ताकि जब आप उसे अपने कलर करेक्टर के ऊपर रखें तो कलर करेक्टर ड्राई हो जाए। बस यही पर्पस है। कलर करेक्टर को सुखाना है हमें, ना कि हमें चेहरे पर पाउडर की परत चढ़ानी है। अब मैं maybelline की दो फाउंडेशंस के दो अलग अलग शेड यूज़ कर रहा हूँ। एक सुपर स्टे का शेड है जो मेरी स्किन शेड के ज़्यादा क्लोज है और दूसरा काफ़ी डार्क है जो कि मैं मिक्स करूँगा ताकि ये मेरी स्किन का एग्जैक्ट मैच बने। डार्क वाला फाउंडेशन फिट मी का है।
ओके, ये एग्जैक्ट मैच नहीं है, ये थोड़ा सा लाइट है, बिल्कुल थोड़ा सा, बहुत ज़्यादा लाइट नहीं लेना है, बिल्कुल थोड़ा सा लाइट लेना है ताकि आर्टिफिशियल ब्राइटनेस ना लगे। और अब मैं इसे एक फ्लफी पाउडर ब्रश की मदद से स्प्रेड कर रहा हूँ। पाउडर ब्रश से कवरेज बहुत ज़्यादा नहीं आता है, लेकिन फिनिश स्मूथ आता है, इसलिए मैं इसका यूज़ कर रहा हूँ। आप भी ट्राई करके देख सकते हैं, इससे एक बहुत ही खूबसूरत इफेक्ट आएगा। पहले आप टैप टैप करके पूरे एरिया में प्रोडक्ट को लगाएंगे, उसके बाद जहाँ पर आपको लगता है बहुत ज़्यादा है, फिर बिल्कुल हल्के हाथ से बिल्कुल हल्का हल्का रब करेंगे। आप चाहें तो बिल्कुल भी मत रब कीजिए, केवल टैप टैप करके ही प्रोडक्ट को स्प्रेड कीजिए, वो टेक्निक भी बिल्कुल सही है। अब बड़े एरियाज़ को कवर करने के लिए मैं इतने छोटे ब्रश की जगह एक स्पंज यूज़ करूंगा और जैसे ही कलर करेक्टर कवर हो गया तो बचे हुए फाउंडेशन को, जो कि स्पंज में ही है, उतने ही फाउंडेशन को बाकी पूरे चेहरे पर अप्लाई करूंगा। और जहाँ लगेगा कि कुछ ज़्यादा ही फाउंडेशन लेस लग रहा है, वहाँ पर थोड़ा सा और पिक करके लगाएंगे। इससे जो लेयर्स हैं वो बिल्कुल थिन रहेंगी और जहाँ पर ज़्यादा की ज़रूरत थी सिर्फ वहीं पर ज़्यादा रहेंगी। जैसा कि आप देख सकते हैं, मैंने फाउंडेशन को आईलिड्स पर भी लगाया, क्योंकि यहाँ पर अभी हम आई मेकअप करेंगे तो फाउंडेशन एक अच्छा बेस देगा, बहुत भारी बेस बनाने की ज़रूरत नहीं है आईज पर। मेक श्योर कि आप कानों पर और नाक की साइड्स में प्रोडक्ट लगाना ना भूलें, क्योंकि वहाँ पर सब लोग भूल जाते हैं। बाकी चेहरे के लिए मैंने एग्जैक्ट मैच लिया है, केवल आंखों के नीचे और नाक के आसपास और थोड़ी पर लाइट कलर लिया है।
अब जो फाउंडेशन हमने यूज़ किए हैं वो लिक्विड फाउंडेशन है और ये ड्राई होकर सेट हो जाते हैं। तो जब ये हल्का सा ड्राई होगा तब हम वही पुराना वाला ड्राई स्पंज लेंगे और पूरे चेहरे पर डैब डैब करेंगे ताकि जितना भी एक्स्ट्रा प्रोडक्ट है वो निकल जाए और जो ज़रूरी अमाउंट है बस वही त्वचा पर बना रहे। इसको आप ऐसे भी समझ सकते हैं, जब हम फर्श पर बहुत सारा पानी फैला देते हैं और उसे ऐसे ही सूखने को छोड़ देते हैं तो उस पर तरह तरह के निशान पड़ जाते हैं। इसीलिए हम एक कपड़ा लेकर उस पानी को पोंछ देते हैं, इवनली पूरे फर्श पर स्प्रेड कर देते हैं, सारा एक्स्ट्रा पानी अब्जॉर्ब कर लेते हैं, इससे फर्श पर निशान नहीं बनते। वैसे ही हम एक्स्ट्रा प्रोडक्ट को सोख ले रहे हैं ताकि उल्टे सीधे निशान ना बने और हमारा मेकअप इवन लगे, बिल्कुल स्मूथ।
अब मैं लैक्मे की नाइन टू फाइव की कोरल शेड की लिपस्टिक यूज़ कर रहा हूँ। ये एक बहुत ही कूल सा दिखने वाला पिंक है, पर हल्का सा ऑरेंज ही लगता है, पर वार्मनेस इसमें नहीं है। इस लिपस्टिक को मैं अपने हाथ के पीछे वाले हिस्से में लगा के स्पंज से उठा के फिर अपने गालों पर लगाऊंगा। वेट स्पंज से फाउंडेशन और ब्लश के लिए जो भी स्पंज मैंने यूज़ किया है वो वेट है। सिर्फ शुरुआत में जो यूज़ किए थे वो ड्राई थे, क्योंकि वहाँ पर मुझे ड्राई करना था प्रोडक्ट को। यहाँ पर हमें प्रोडक्ट को ब्लेंड करना है, तो उसके लिए wet sponge is a better option, या फिर आप ब्रश यूज़ कीजिए। जितने हिस्से में ब्लश की ज़रूरत है उतने हिस्से में ब्लश को लगाइए। बिल्कुल थोड़ा सा ब्लश आप चाहें तो नोज़ पर लगा सकते हैं और माथे के साइड्स पर यानी आईब्रोज की किनारियों के ऊपर कनपट्टी वाले हिस्से पे लगा सकते हैं। लेकिन क्योंकि मेरा स्किन टोन थोड़ा सा ग्रीन है और ग्रीन स्किन टोन पर नेचुरली ब्लश दिखता ही नहीं है, इसलिए मेरी स्किन पर गालों के अलावा कहीं भी लगाया गया ब्लश अननेचुरल ही लगता है, इसलिए मैं सिर्फ गालों पर लगाऊंगा। और मैं आपको भी सजेस्ट करूंगा कि अगर आप चाहते हैं कि आपका मेकअप सबसे कम नज़र आए तो आप भी केवल चीक्स पर ब्लश लगाइए, कहीं और बिल्कुल मत लगाइए, नाक पर भी नहीं। अब हम इस पूरे लुक को पाउडर से सेट करेंगे। मैं सेम बनाना पाउडर यूज़ कर रहा हूँ। अगर आपकी स्किन बहुत फेयर है तो फिर आप ट्रांसलूसेंट पाउडर यूज़ कर सकते हैं, पिंक पाउडर यूज़ कर सकते हैं। अगर मुझसे ज़्यादा डार्क है तो डार्क अंडरटोन के पाउडर्स आते हैं, डार्क टोन्स के पाउडर्स आते हैं, आप वो यूज़ कर सकते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर ब्रॉन्जर या कॉन्टोर नहीं किया है, क्योंकि अगर आप इतना कुछ करेंगे it's going to look like आपके चेहरे पर कुछ तो कलर में हेर फेर किया गया है। इसलिए हमने क्या किया था कि दो डिफरेंट शेड के फाउंडेशंस को मिक्स किया था तो हाइलाइट्स वाले एरिया में लाइट वाला थोड़ा सा ज़्यादा रखा था और चेहरे की जो साइड्स हैं उसके लिए डार्क वाला थोड़ा सा ज़्यादा रखा था। तो ये बिल्कुल मिनिमल डिफरेंस है, इतना डिफरेंस है कि आर्टिफिशियल भी नहीं लगेगा और सिर्फ एक कलर करने पर चेहरा फ्लैट लगता तो वो भी नहीं लगेगा। अब आंखों की बारी है। एक बार फिर से स्पंज से आंखों का जो फाउंडेशन है उसको ब्लेंड कर लिया है ताकि इवन लेयर बन जाए। लेकिन आई शेडो से पहले आईब्रो पेंसिल का काम खत्म कर लेते हैं। आपके पास जो भी आईब्रो पेंसिल है उसको लीजिए और बिल्कुल हल्के हाथ से बालों जैसे स्ट्रोक्स में बालों की है ग्रोथ की डायरेक्शन में ड्रॉ करते जाइए। आप चाहें तो हल्के हाथ से पूरी आईब्रो का शेप ड्रॉ करके उसके अंदर भर सकते हैं। जितने भी हिस्से खाली खाली हैं उनको भरिए। डार्क मत यूज़ कीजिए, exactly black eyebrow pencil use करने की कोई ज़रूरत नहीं है। ग्रे लीजिए या डार्क ब्राउन लीजिए, उससे आपका काम हो जाएगा। क्योंकि अगर आप बिल्कुल ब्लैक कर लेंगे या फिर ज़्यादा डार्क कर लेंगे तो वो नकली लगेगा और एक बार फिर से आर्टिफिशियल लगेगा, जो कि हम नहीं चाहते हैं। ब्राउ के बालों को नीचे की तरफ ब्रश करके ऊपर वाले हिस्से को फिल कीजिए और फिर ऊपर की तरफ ब्रश करके नीचे वाले हिस्से को फिल कीजिए और फिर जब दोनों आईब्रोज फिल हो जाएं उसके बाद बालों को सही डायरेक्शन में ब्रश कीजिए ताकि सब कुछ सेट रहे। अब बारी है आई मेकअप की। हम अपने स्किन से दो से तीन शेड डार्क ब्राउन पाउडर लेंगे। मेक श्योर कि ये पाउडर बहुत ज़्यादा ऑरेंज ना हो, बहुत ज़्यादा येलो ना हो, ये पाउडर न्यूट्रल दिखना चाहिए, ग्रे ग्रे सा होना चाहिए ब्राउन, क्योंकि अगर आप ऑरेंज या फिर येलो या फिर किसी और टाइप का ब्राउन लेंगे तो वो नज़र आएगा जैसे आपने कुछ लगाया है। यहाँ पर हमें सिर्फ ऐसे दिखाना है कि हमारी आँख का शेप नेचुरली ही पंख जैसा है या कैट जैसा है, जैसा भी आप चाहते हैं, कुछ लगाया ही नहीं। इसीलिए मेरी आंख पे ये फाउंडेशन परछाई जैसा नज़र आ रहा है, क्योंकि हम परछाई ही बनाना चाहते हैं, हम ड्राइंग नहीं करना चाहते, हम परछाई बनाना चाहते हैं। आंख के शेप में ड्रॉ कर लीजिए इस ब्राउन कलर को और अगर आप चाहें तो कैट आई बना सकते हैं। This is what I am trying to do. I am trying to make an almond shape जो कि साइड से थोड़ा सा उठा हुआ हो। अब अगर आप ऑल मैट चाहते हैं तो आप मैट रख सकते हैं, अगर आप शिमरी चाहते हैं तो आप शिमरी रख सकते हैं। यहाँ पर आप थोड़ी वैरायटी देखेंगे क्योंकि ये जो पार्ट है उसमें हो सकता है कि कोई फुल मैट जाने की कोशिश करे और कोई दूसरा व्यक्ति थोड़ा सा शाइन रखने की कोशिश करे। तो इस साल का 2024 का जो Bollywood का जो Bridal makeup ट्रेंड है उसमें सब कुछ न्यूट्रल रखने की कोशिश की जाएगी, क्योंकि अब देखिए ये जो actresses हैं ये तो रोज़ रोज़ मेकअप करती हैं, तो इनके लिए तो शादी में मेकअप ना करना is more special than makeup करना। सो इसलिए इस साल का ट्रेंड बहुत ही न्यूट्रल होने वाला है and we are trying to recreate that. This is why हमने सब कुछ इतना सटल रखा है। आई मेकअप में आप थोड़ा सा शिमरी जा सकते हैं, लेकिन यहाँ पर मेरा थोड़ा ज़्यादा शिमरी हो गया था तो आप देखेंगे मैं, मैं ब्रश से इसे ब्लेंड करूंगा ताकि ये कम शाइनी हो जाए। लाइट कलर लिड पर इसलिए यूज़ कर रहे हैं ताकि गहराई वाला हिस्सा गहरा दिखे और फिर लिड थोड़ी सी उभरी दिखे, तो ये जैसा पेंटिंग्स में दिखाते हैं वो शेप उभर कर आए, जो नेचुरल शेप होता है वो उभर कर आए। अब ड्रामेटिक लिक्विड लाइनर्स की कोई ज़रूरत नहीं है, लिक्विड लाइनर कभी भी नेचुरल नहीं लगते। हम यहाँ पर काजल यूज़ करेंगे या फिर आप चाहें तो जेल लाइनर यूज़ कर सकते हैं या फिर आप पेंसिल लाइनर यूज़ कर सकते हैं। जो भी लाइनर यूज़ करें वो स्मज हो जाना चाहिए, वो ब्लेंड होकर धुंधला होना चाहिए। और ये मारा मैंने काजल अपनी आंख में, ध्यान से कीजिएगा, ओके। इसको पूरी लैश लाइन पर लगाने के बाद एक ब्रश की मदद से हल्का हल्का इसे ब्लेंड कर लेंगे ताकि इसकी जो किनारियाँ हैं वो ब्लर आउट हो जाए, ना कि एक शार्प लाइन रहे। नीचे वाली लैश लाइन पर नहीं लगाएंगे क्योंकि वो नज़र आता है काफ़ी ज़्यादा, वो नहीं लगता है सटल, तो इसलिए हम उससे बचेंगे। तो क्योंकि हम ट्रेंड को फॉलो करने की कोशिश करें तो हम हर वो टेक्निक को यूज़ करेंगे जो कि इस ट्रेंड को कंफर्म करे। ट्रेंड है सिंपल रहना, so we are going to keep it simple.
और शायद आप मुझे पहली बार कैमरा के सामने अपनी आई लैशेस कर्ल करते हुए देखने वाले हैं। It's it was really awkward. ये कर्लर मेरी आई के शेप का नहीं था, इसने मेरी आँख को काट लिया। हाँ, मस्कारा यूज़ कर सकते हैं। मस्कारा यूज़ करने से पहले अपने मस्कारा का जो वॉन्ड है उसको हल्का सा पोंछ लीजिए अपने हाथ के पीछे ताकि एक्सेस निकल जाए और बिल्कुल पतली लेयर आपकी आई लैशेस पर लगे, जिससे आपकी आई लैशेस नेचुरल लगे। फिर से नेचुरल, अननेचुरल चीज़ें लगा लगा के नेचुरल देखने की कोशिश की जा रही है। क्या बात है, है ना। आप चाहें तो हल्की फुल्की फेक लैशेस भी लगा सकते हैं जो बिल्कुल ड्रामेटिक ना लगे। इसके बाद एक आई लैशेस का कंघा यूज़ कीजिए और अपने आई लैशेस को कोम्ब कर लीजिए ताकि अगर मस्कारा की वजह से आपस में चिपक गई हों तो ये अलग हो जाएं। नीचे वाली आई लैशेस पर भी आप ये काम कर सकते हैं। अब हम एक न्यूड पिंक लिपस्टिक का यूज़ करेंगे। आप हल्का सा रेडिश टोन भी ले सकते हैं। आप अपने लिप्स से इंस्पिरेशन लीजिए। आपके लिप्स का रेडिश कलर या रेडिश शेड कौन सा है। अगर आपके लिप्स नेचुरली काफ़ी ज़्यादा रेड हैं, डार्क हैं थोड़े से, तो आप अपने लिए जो न्यूड चुने उसमें आप डार्कर रेड चुन सकते हैं जो कि न्यूड हो लेकिन उसमें रेडनेस थोड़ी ज़्यादा हो। मैंने यहाँ पर जो लिपस्टिक यूज़ करी है वो कुछ ज़्यादा ही लाइट कलर की है। मेरा चेहरा उसमें भूत जैसा लगने लग गया था, इसलिए मैं एक रेड कलर की लिपस्टिक लूँगा और उसे इसके ऊपर से लगाऊंगा ताकि ये कम वॉश्ड आउट लगे और थोड़ा सा मेरी स्किन से मेल खाए। अब ठीक है, लेकिन शार्प आउटलाइंस नहीं बनाएंगे। लिप लाइनर यूज़ कर सकते हैं लेकिन बाहर नहीं जाएंगे, लिप्स को मोटा बनाने की कोशिश नहीं करेंगे। ऐसा लगना चाहिए कि ये तो हमारे ओठों की प्राकृतिक सुर्खी है, हमने कुछ लगाया ही नहीं, क्योंकि हम इतना makeup लगाते हैं रोज़ कि आज शादी में हमको कुछ स्पेशल करने का मन नहीं है। This is going to be the trend of Bollywood. सच बताऊं, मैं तो शादी में कभी इतने कम makeup के लिए समर्थन ना दूं। <laughs> अब थोड़ी सी ज्वेलरी हो जाए। पहली बार मैंने कैमरा के सामने ज्वेलरी पहनी है और पहली बार मैंने पूरी ज्वेलरी पहनी है। ओके, तो जब तक मैं ज्वेलरी चढ़ा रहा हूँ तब तक बात हो जाए। मैंने इतने टाइम बाद वीडियो पोस्ट किया, पिछले कुछ दिनों से। हाँ, ये सर्दियाँ बहुत मुश्किल थी। खैर, मुझे पता है आप में से कोई नहीं जानना चाहता कि मैंने क्यों वीडियो पोस्ट किया। अगर जानना चाहता तो एक बार कमेंट में बता दीजिए, मुझे अच्छा लगेगा कि किसी ने मुझे मिस किया ये जान के। तो please ask me, please ask me, मुझसे पूछिए। ज्वेलरी में आप वैरायटी देखेंगे, ज्वेलरी आपको हर तरीके की मिलेगी। मुझे मीनाकारी सबसे ज़्यादा पसंद है, मेरे घर पर रखी थी, मैंने पहन ली और हो गया Bollywood की ब्राइड्स का makeup एकदम सिंपल। और मैं आपको सच बताऊँ, मेरी स्किन इस टाइम बहुत अच्छी लग रही है। इस makeup में कैमरा कैच कर पा रहा है या नहीं वो तो आप देख सकते हैं, लेकिन रियल में मेरी स्किन बहुत स्मूथ लग रही थी। Thank God. ये skin care, skin care is great. Okay, skin care पे खूब ध्यान दीजिए। और इतनी सारी ज्वेलरी पहन के मुझे लगा it's too much, ये बहुत ज़्यादा हो गया है। कौन सा मैं ब्राइडल लहंगे में तैयार हुआ हूँ, टी शर्ट पहन के बैठा हूँ, तो मैंने नेकलेस उतार दिया। मैंने कहा ठीक है, इतना बहुत है, मांग टीका और इयररिंग्स बहुत है। और आप कमेंट सेक्शन में ये बताइए कि आप कभी अपनी शादी में या अपनी किसी बहन की या भाई की क्लोज रिलेटिव की शादी में इतना हल्का makeup करके जाएंगे, because Bollywood के अलावा मैंने कहीं नहीं देखा इतना हल्का makeup. और हॉलीवुड ठीक है, फिल्म इंडस्ट्री के अलावा कहीं नहीं देखा मैंने। इस makeup में मेरे चेहरे का कलर मेरी गर्दन के कलर से थोड़ा अलग लग रहा है क्योंकि मैंने गर्दन पर makeup लगाने की मेहनत नहीं की। लेकिन अगर आप तैयार हो रहे हैं कहीं बाहर जाने के लिए तो अपनी गर्दन और चेस्ट जितना हिस्सा खुला है उतने पर makeup कीजिए। हाँ, जितना डीप नेक है उतना डीप तक makeup कीजिए। That's it, that was all about our today's video. और आज मैंने बहुत ज़्यादा टीचिंग स्टाइल को बनाने की कोशिश नहीं किया। I was trying to keep it like I am talking to you all people. तो ये वीडियो कैसा लगा और आप इस तरीके के और वीडियोस चाहते हैं जहाँ पर मैं थोड़ा सा ह्यूमर ऐड करने की कोशिश कर रहा हूँ अपनी वीडियो में, तो आप मुझे बता सकते हैं और इसको लाइक भी कर दीजिए, उससे भी मुझे पता चल जाएगा। That's it, that was all about. मिलेंगे किसी और वीडियो में, और अगर आप थोड़ा सा लाउड makeup करना चाहते हैं तो ये वाला वीडियो जरूर चेक कीजिएगा। Bye everyone.